हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे फिर से रिलायंस कैपिटल की। रिलायंस कैपिटल जिसने एक अच्छा मोमेंटम पकड़ा था नीचे के लेवल से और ऊपर जाता हुआ नज़र आ रहा था, बट ऊपर के लेवल से अगेन जो है करेक्शन होती हुई नज़र आ रही है। और किन लेवल्स के ऊपर अब ये सपोर्ट बना सकता है उनके ऊपर भी हम बात करेंगे, ट्रेंड लाइन्स के ऊपर, और कहाँ तक अगेन ये बाउंस बैक कर सकता है उसके ऊपर भी बात करेंगे। काफ़ी लोग इसके अंदर ट्रेड करते हैं, इन्वेस्ट भी किया होगा, बट रिस्की स्टॉक है तो स्टॉप लॉस लगा के ही ट्रेड करना है। इन्वेस्टमेंट का कोई नज़रिया इसके अंदर अभी नहीं बनता है। तो बात करते हैं ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से ही, टेक्निकल टाइम फ्रेम के ऊपर इन्वेस्टमेंट का कोई नज़रिया इसमें नहीं है, इसलिए हम फंडामेंटल इसके नहीं चेक करेंगे। तो सबसे बड़ी बात है, आप देखिए यहाँ पर जो स्टॉक है नीचे एक बेस बना बनाया था इस इन लेवल्स के ऊपर, उसके ऊपर रजिस्टेंस फेस कर रहा था। तो ये जो लाइन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है। यहाँ पर जो रजिस्टेंस इसने फेस किया था, जैसे इसको ब्रेकआउट किया तो स्टॉक काफ़ी ऊपर जाता हुआ नजर आया। तो यहाँ पे जो लेवल से लगभग आप देखेंगे आठ नौ रुपये के आसपास के लेवल थे और उसके बाद स्टॉक जो है लगभग तीस बत्तीस रुपये के आसपास ऊपर भी गया। तो यहाँ से मल्टीपल रिटर्न्स इसने दिए जब इस लेवल को इसने निकाला। अब ये जो लाइन है आप देखेंगे, इसी लाइन को हम आगे ड्रॉ करें तो ये लाइन जो है एक अच्छा सपोर्ट की तरह काम कर रही है इसके इस, और मल्टीपल टाइम इसी लाइन के आसपास स्टॉक ने जो है इसके ऊपर सपोर्ट भी लिया है। जब ऊपर के लेवल से नीचे रिट्रेस हुआ तब अगेन इसी लेवल के आसपास आया, अगेन देखिए बाउंस बैक किया, अगेन इसी लाइन के आसपास जो है रिट्रेस हुआ, अगेन स्टॉक जो है ऊपर की तरफ गया, अब स्टॉक जो है नीचे आता हुआ नजर आ रहा है। तो बीच की जो ट्रेंड लाइन्स हैं वो हमने इसलिए ड्रॉ की हैं क्योंकि नीचे और ऊपर के जो लेवल्स हैं इस लाइन के बीच में और ऊपर के जो रेजिस्टेंस लेवल है उसके बीच में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है। जब इस टाइप का डिफरेंस होता है तो स्टॉक कभी भी एक लाइन में ऊपर या नीचे नहीं होता है, बीच में हमेशा रिएक्ट करता है। आप देखेंगे यहाँ पर स्टॉक जो है ऊपर से जब नीचे आ रहा था तो इस लाइन के आसपास इसने एक बार जो है अपना सपोर्ट भी बनाया। अगेन जब स्टॉक ऊपर से नीचे यहाँ पर आ रहा था तो इसी लाइन के ऊपर देखिए सपोर्ट बनाया। तो काफ़ी बार जो स्टॉक होता है बीच में जो है रजिस्ट भी करता है, इस लेवल के आसपास भी आप देख सकते हैं रजिस्टेंस बनता हुआ नजर आया। तो ये जो जितने भी इस टाइप के रजिस्टेंस या सपोर्ट्स होते हैं वो फ्यूचर में काफ़ी काम आते हैं जब काफ़ी ज़्यादा गैप हो। अब इसके अंदर गैप देखिए नीचे और ऊपर के लेवल में लगभग दस ग्यारह रुपये से लेकर बाईस चौबीस रुपये तक का गैप इसके अंदर दिखाई देता है। तो बीच में काफ़ी बार स्टॉक जो है इन लेवल्स के ऊपर रिएक्ट करता है। अब देखिए ऊपर से स्टॉक जो है रजिस्ट होकर बाईस तेईस रुपये तीस पैसे का जो हाई लगाया था उसके बाद स्टॉक जो है नीचे आता हुआ नजर आया। अब नीचे के लेवल्स पे सबसे पहले हमें नजर रखनी है सत्रह रुपये तीस पैसे के ऊपर। अगर सत्रह रुपये के तीस पैसे के ऊपर से जो स्टॉक है नीचे ब्रेकडाउन देता है तो जो नीचे के लेवल्स हैं वो पंद्रह रुपये अस्सी पैसे के आसपास के बनते हैं कि ये स्टॉक जो है पंद्रह रुपये अस्सी पैसे के आसपास भी आता हुआ नजर नज़र आ सकता है। तो सत्रह रुपये तीस पैसे और पंद्रह रुपये अस्सी पैसे के आसपास आपको नज़र रख के चलनी है। अगर इसको भी ये ब्रेकआउट कर ब्रेकडाउन कर देता है इस लाइन को भी नीचे की तरफ तो स्टॉक काफ़ी वीक हो सकता है, जो इसे चौदह रुपये चालीस पैसे तक भी ले जाता हुआ नजर आ सकता है। तो इन लाइन्स के ऊपर आपको नज़र रखनी है। बाउंस बैक करने के लिए इसे इसी लाइन से बाउंस बैक करना जरूरी होगा। यहाँ पर ये कंसोलिडेट हो सकता है, कुछ कैंडल्स यहाँ बन सकती हैं। ये अच्छी चीज़ होगी कि यहाँ पर ये कंसोलिडेट करे और यहीं से ये बाउंस बैक करे। तो बाउंस बैक करता है तो सबसे पहला जो रेजिस्टेंस लेवल इसका जो निकल कर आएगा वो उन्नीस रुपये के आसपास का आएगा। उन्नीस रुपये के लेवल को इसको निकालना जरूरी है। अगर उन्नीस रुपये के लेवल्स को ये निकालता है तो नेक्स्ट जो लेवल होगा वो इक्कीस रुपये का और फिर साढ़े बाईस रुपये के आसपास का आएगा।
ऊपर के लेवल्स को गेन करने के लिए, इसे मल्टी बैगर रिटर्न्स देने के लिए इस लाइन को निकालना काफ़ी ज़रूरी है। और इस लाइन को अगर निकालता है तभी इसके आसपास के रिटर्न जो है अट्ठाईस रुपये तीस रुपये के आसपास जाता हुआ नजर आ सकता है। बट इस लाइन को निकालना इसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बट अभी स्टॉक ऊपर से नीचे आ रहा है, इसलिए हम सिर्फ डाउन साइड की बात करते हैं। तो इस लाइन को प्रोटेक्ट करना काफ़ी ज़रूरी है। सत्रह रुपये तीस पैसे, पंद्रह रुपये अस्सी पैसे, इन दोनों ही लेवल्स को प्रोटेक्ट करना काफ़ी ज़रूरी है। कंसोलिडेट करे अच्छी चीज़ है और यहीं से ये बाउंस बैक करे वो भी अच्छी चीज़ है। तो नीचे और ऊपर के लेवल जैसे मैंने आपको बताया उनके ऊपर नजर रखना काफ़ी ज़रूरी है। ये ट्रेंड लाइन्स इस आप अपने चार्ट के अंदर ड्रॉ कर सकते हैं। ट्रेडिंग पॉइंट ऑफ व्यू से स्टॉप लॉस लगा के छोटी ही क्वांटिटी के अंदर ट्रेड कीजिए। Thank you, धन्यवाद।